Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys कैसे हैं आप सब? होपफुली आप अपने घर में सब अच्छे होंगे। तो गाइस अच्छे रहिए, ध्यान रखिए अपना एंड गाइस बस पढ़ते रहिए। गाइस आज हम डिस्कस करेंगे एक न्यू इनिशिएटिव और ये न्यू इनिशिएटिव क्या है, रैपिड क्वेश्चन डोज। देखिए DAILYDOSE में हम पाँच क्वेश्चन डिस्कस करते थे, काफ़ी डिटेल में हम इन क्वेश्चंस को कवर करते थे अराउंड पंद्रह से बीस मिनट में। और यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट में रैपिड क्वेश्चन डोज में हम बीस सवाल डिस्कस करेंगे। इससे अल्टीमेटली फ़ायदा क्या होगा, आप अपने एग्जाम के लिए काफ़ी अच्छे से रिवाइज कर पाएंगे। जब भी आप सब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन ग्रैब करते हैं और उसके बाद आप एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आपको देखने को मिलते हैं जिसको आप अटैम्प्ट नहीं कर पाते, मतलब एग्जामिनर आपको कंफ्यूज कर देते हैं। तो यहाँ पर एक तरह से आपको इन क्वेश्चन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी और आप अपने एग्ज़ाम के लिए काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे। तो बीस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक वैसे ही जैसे हम DAILYDOSE में क्वेश्चन डिस्कस करते थे, मतलब क्विज की तरह। पहले आपको करना क्या है, जैसे ही आपने क्वेश्चन देखा वीडियो को पॉज करना है और एक वाइट पेपर ज़रूर आपने अपने पास रखना है। क्वेश्चन का आंसर पहले खुद से आपने मार्क करना है, उसके बाद जैसे ही मैं आपको आंसर बताऊंगा और थोड़ी सी डिटेल इन्फॉर्मेशन भी हम यहाँ पर कंसीडर करेंगे, क्योंकि उसके बाद हमें क्वेश्चन याद हो जाता है। और फिर लास्ट में आपने मुझे बताना है कि आउट ऑफ ट्वेंटी आपको यहाँ पर कितने क्वेश्चन आते थे, मतलब कितने क्वेश्चन आपके यहाँ ठीक हुए। तो ये एक तरह की क्या है, रैपिड क्वेश्चन डोज सीरीज या फिर रिवीजन सीरीज। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन है, which area of India was known as Avantika in ancient time. Option A है अवध, ऑप्शन बी है रुहेलखंड, ऑप्शन सी है बुंदेलखंड एंड ऑप्शन डी है मालवा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कीजिए और पहले जैसे कि मैंने आपको बताया क्विज की तरह आपने सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। चलिए होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है डी मालवा। देखिए अवंतिका रीजन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसकी दो कैपिटल हुआ करती थी और विंध्या जो रेंज है वो डिवाइड करता था अवंतिका किंगडम को नॉर्थ एंड साउथ में। जो नॉर्थ की इसकी कैपिटल थी वो थी उज्जैन और साउथ की कैपिटल थी महिष्मती। और यहाँ पर आप सभी के सभी सिक्सटीन महाजनपद देख सकते हैं। यहाँ आपको एग्जैक्टली नेम देखने को मिलेंगे और ये कैपिटल है, ये आपको याद होनी चाहिए, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आज की डेट में जो ये सभी के सभी एरियाज़ हैं आपको कहाँ पर देखने को मिलते हैं, मतलब मॉडर्न प्लेसेस जिनको हम कंसीडर करते हैं कि यहाँ पर ये जनपद हुआ करते थे, महाजनपद हुआ करते थे। जैसे आपको पीडीएफ मिलेगी आपने ये क्रैम करना है, ठीक है जी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Name of republic which was a confederacy to tribe in the six century BC. Option A है गंधारा, ऑप्शन बी है वाजी, ऑप्शन सी है कोशला एंड ऑप्शन डी है अवंती। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कीजिए, फाइव सेकंड का टाइमर ऑन कीजिए और क्विज की तरह इस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट कीजिए। चलिए होपफुली अभी तक आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है वाजी, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और वाजी की कैपिटल क्या थी, वैशाली।
और यहाँ पर लिच्छवी प्रिंस रूल करते थे, लिच्छवी प्रिंस, ये याद रखना। होपफुली यहाँ पर मैंने स्पेलिंग सही लिखी हो, बट, uh, आप इसको एक बार गूगल कर लेना, लिच्छवी प्रिंस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, which of the following ruler was responsible for the rise of Magadha. देखिए मगध बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन रहा है 16 महाजनपद में, और इसको सबसे पहले ऊंचाइयों पर कौन लेकर गए थे, एक बार हम ऑप्शन देख लेते हैं। बिंदुसार, ऑप्शन बी है अजातशत्रु, ऑप्शन सी है बिंबिसार एंड ऑप्शन डी है वासुदेव। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, होपफुली अब तक आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर लिया होगा। इसका सही आंसर है सी बिंबिसार। और बिंबिसार कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? हरियंका डायनेस्टी। और एग्जैक्टली अगर हम देखें इन्होंने अपने एरिया को एक्सपेंड कैसे किया था, मैट्रिमोनियल अलायंसेस करके, ठीक है जी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, which ruler murdered his father, मतलब किसने बिंबिसार का हत्या की थी और थ्रोन हासिल करा था, मतलब इनके बेटे कौन थे। ऑप्शन ए है अशोका, ऑप्शन बी है अजातशत्रु, ऑप्शन सी है कनिष्क एंड ऑप्शन डी है सिमुखा। चलिए होपफुली अभी तक आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है अजातशत्रु। और अजातशत्रु ने बुद्धा स्तूप के आगे कन्फेस भी किया था कि उन्होंने अपने फादर को मारा था। और इनके समय में जो हरियंका डायनेस्टी है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड हुई थी, क्योंकि काफ़ी ऑर्थोडॉक्स पर्सनैलिटी के ये पर्सन थे। इन्होंने इवन अपने ननिहाल पे भी अटैक कर दिया था, ठीक है जी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Whose army did Alexander the Greek ruler confront on the bank of river Jhelum? Option A है चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन बी है अम्बी, ऑप्शन सी है धनानंद, ऑप्शन डी है पोरस। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है और इवन सभी State PCS में, SSC में, रेलवे में काफ़ी बार ये क्वेश्चन देखने को मिला है। और होपफुली अभी तक आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर लिया होगा। और इसका सही आंसर क्या है, पोरस। अच्छा, अब क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि पोरस कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, तो आपने याद रखना है पौरवन डायनेस्टी। और जो ग्रीक लोग हैं वो झेलम को कहते थे हाइडस्पस। और हाइडस्पस की बैटल कब हुई थी, 326 बीसी, और ये अलेक्जेंडर की लास्ट बैटल थी। और उसके बाद अलेक्जेंडर धनानंद के डर से वापस चले गए थे और ब्यास रिवर से वापस हुए थे, याद रखना क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर 323 बीसी में इनकी डेथ हो गई थी। इराक के पास एक जगह है बेबीलोन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। वो among the following foreigners was the first to visit India. काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, एक बार हम ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है हिंग सांग, ऑप्शन बी है मेगास्थनीसिस, ऑप्शन सी है आई सिंह एंड ऑप्शन डी है फाहिन। होपफुली आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर लिया होगा और इसका सही आंसर है मेगास्थनीसिस। देखिए 322 बीसी के आसपास जब चंद्रगुप्त मौर्य ने थ्रोन हासिल करा था मगध रीजन का, तो उस समय और इससे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया अलेक्जेंडर वाला क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था कि यहाँ से वापस हो गए थे ब्यास रिवर से, ठीक है। उसके बाद जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान वाला रीजन जीत चुके थे अलेक्जेंडर, वहाँ पर अपने एक कमांडर को ये बिठा जाते हैं कि आप ये एरिया संभालिए, और उनका नाम होता है सेल्यूकस निकेटर। तो ये नाम आपने याद रखना है, सेल्यूकस निकेटर। और इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य से एक बैटल लड़ी थी और बाद में ये बैटल मैट्रिमोनियल अलायंस में बदल गई थी। फिर सेल्यूकस निकेटर ने अपना एक एम्बेसडर भेजा था चंद्रगुप्त मौर्य अंपायर में, जिसका नाम था मेगास्थनीसिस, और इसने एक बुक भी लिखी थी और उस बुक का नाम है इंडिका। हालांकि ये बुक आज की डेट में हमारे पास अवेलेबल नहीं है, फ्रेगमेंट्स में अवेलेबल है और काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है। बुक के पॉइंट ऑफ व्यू में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Which one of the following is a principal source of information of Ashoka's campaign against Kalinga? Option A है पिलर एडिक्ट सेवन्थ, बी है महावंसा और ऑप्शन सी है दिव्य वंदना एंड ऑप्शन डी है रॉक एडिक्ट थर्टीन्थ। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इंस्क्रिप्शन से रिलेटेड आजकल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन तो बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। कलिंग वार हुआ था 261 बीसी में और अशोका ने मौर्यन डायनेस्टी को जेनिथ पे पहुंचा दिया था। होपफुली आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर लिया होगा और इसका सही आंसर है डी रॉक एडिक्ट 13। और यहाँ पर ही हमें डिटेल मिलती है कलिंगा वार की। और इसके बाद, अ, अशोका ने जो फिजिकल एक्यूपेशन है मतलब भीर घोष, इसको त्याग दिया था और यहाँ पर धमाघोष मतलब कल्चर एक्यूपेशन को चुन लिया था। उपागुप्त के कहने पे इन्होंने बुद्धिज़्म को एक्सेप्ट कर लिया था। ठीक है जी, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Ashoka spread Buddhism all over India and Ceylon. Ceylon आज की डेट में श्रीलंका को कंसिडर करा जाता है। कैसे इन्होंने स्प्रेड किया था, क्या इनका वे था, एक बार हम ऑप्शंस के थ्रू देख लेते हैं। ऑप्शन ए है टीचिंग द त्रिरत्नास या ट्राई रत्नास, ऑप्शन बी है sending the Dharma Mahamantras, option C है via wars and option D है बिकमिंग अ बुद्धिस्ट मॉन्क। क्या अशोका खुद ही बुद्धिस्ट मॉन्क बन गए थे? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। और हालांकि प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने आपको एक हिंट दिया था, अगर आपने वो हिंट को अच्छे से सुना होगा तो डेफिनेटली आपने क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर लिया होगा। और इसका सही आंसर है बी धमा मंत्रास। और सिलोन में इन्होंने अपने बेटा और बेटी को भेजा था बुद्धिज़्म को स्प्रेड करने के लिए, संघमित्रा एंड महिंद्रा। अब इसको आप याद रख सकते हो एक ट्रिक से, जैसे आपको पता है इंडिया के विकेट कीपर थे महेंद्र सिंह धोनी एंड, uh, एक टाइम में श्रीलंका के विकेट कीपर थे संगकारा। तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, संगाकारा और महेंद्रा। वैसे तो ट्रिक काफ़ी ज़्यादा, अ, आपको लगेगा कि कंफ्यूजिंग है, मतलब इसे याद तो नहीं होगा, बट मैंने ऐसे याद करा था तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नाइन्थ है, घटोत्कच वो ruled in the year 305 BC to. ये यहाँ पर ये ईयर गलत है, अ, इसको करेक्ट कर लेना, ये ईयर यहाँ पर गलत हो गया। 300 AD to 320 AD।
Was a king from which dynasty? Gupta dynasty के ये किंग थे, कानवा डायनेस्टी के थे, शुंग डायनेस्टी के थे या फिर मौर्यन डायनेस्टी के थे? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इनसे एक ही क्वेश्चन पूछा गया है और जितने भी हमने एग्जाम देखे हैं बस यही क्वेश्चन घटोत्कच से पूछा जाता है हमेशा की तरह। चलिए होपफुली अभी तक आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क किया होगा। और इन्होंने अपना अंपायर कहाँ पर बिल्टअप किया था? मगध रीजन में, मतलब मगध के ये रूलर थे और कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? गुप्ता डायनेस्टी। गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर थे श्रीगुप्त एंड देन घटोत्कच और उसके बाद रियल फाउंडर थे चंद्रगुप्त फर्स्ट। ठीक है जी, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। The ruler of which dynasty started the practice of granting tax free village to Brahmans and Buddhist monk? Option A है सतवाहनास, ऑप्शन बी है मौर्यास, ऑप्शन सी है गुप्तास एंड ऑप्शन डी है चोलास। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कीजिए। होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है सतवाहनास। और जैसे ही यहाँ पर इंडिया में गुप्ता सॉरी मौर्य डायनेस्टी वीक हुई थी और मौर्य डायनेस्टी के बाद डेक्कन में सतवाहनास ने रूल करना स्टार्ट कर दिया था, मतलब आज का जो आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र वाला रीजन है वहाँ पर इन्होंने रूल करना स्टार्ट कर दिया था। और सतवाहनास भी फॉलो करते थे बुद्धिज़्म को और इन्होंने बुद्धिज़्म और ब्राह्मण्स को फ्री विलेज मतलब फ्री, मतलब टैक्स फ्री विलेज गिफ्ट करे थे। ठीक है जी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है सतवाहना डायनेस्टी और डेक्कन में इन्होंने रूल, रूल करा था आंध्रा और महाराष्ट्र वाले रीजन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। With whom is Junagadh rock inscription associated? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है रुद्रदमन, ऑप्शन बी है बिंबिसार, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त सेकंड, ऑप्शन डी है गौतमीपुत्र सताकारनी। जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और ये इंस्क्रिप्शन लिखा हुआ है संस्कृत में। चलिए इस हिंट से डेफिनेटली आप इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर पाएंगे और इसका सही आंसर है रुद्रा दमन। और यहाँ पर हमें पता लगता है कि रुद्रा दमन ने जो सुदर्शन लेक है उसके नियर अबाउट एक डैम बनाया था, उस डैम का नाम है उर्जित डैम। कौन से लेक के पास बनाया था? सुदर्शन लेक। और ये कौन सी लैंग्वेज में लिखा हुआ है? संस्कृत में। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है तो आपने ये ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। Harshvardhana organise his religious assembly at, option A है मथुरा, ऑप्शन बी है प्रयाग, ऑप्शन सी है वाराणसी एंड ऑप्शन डी है तमरालिप्त। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, हर्षवर्धना से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इन्होंने अपना रिलीजियस असेंबली कहाँ पर बनाई थी, जिसको कहा जाता था महामोक्ष परिषद, और ये इन्होंने बनाई थी प्रयागराज में। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और जो सिक्स्थ रिलीजियस असेंबली हुई थी इसको अटेंड किया था वेंग सांग ने, जो चाइनीज ट्रेवलर थे। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है तो आपने ध्यान रखना है। अच्छा, हर्षवर्धना कौन से सेक्ट को फॉलो करते थे बुद्धिज़्म के, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि बुद्धिज़्म के कौन से सेक्ट को हर्षवर्धना फॉलो करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the greatest development in the Kushan period was in the field of religious, art, literature, architecture.
तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और बहुत बार आ चुका है, इवन State PCS में क्वेश्चन रिपीटली पूछा जाता है। चलिए होपफुली अभी तक आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है आठ। देखिए उस समय जो कुषाण हैं ये कश्मीर वाले एरिया में रूल करते थे और फिर यहाँ पर गंधार आर्ट से काफ़ी ज़्यादा हमें डेवलपमेंट देखने को मिली और साथ साथ जो मथुरा बुद्धिस्ट स्कूल आर्ट है वहाँ पर भी हमें मतलब कुषाण के टाइम पीरियड में काफ़ी डेवलपमेंट देखने को मिली थी। ठीक है जी, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the greatest Kushan leader who got converted to Buddhism was Kujula, Vima, Kanishka and Vishnu. और ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, डेफिनेटली आपने अभी तक इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर लिया होगा। इसका सही आंसर है कनिष्क। और कनिष्क कौन से सेक्ट को फॉलो करते थे? महायाना। दो सेक्ट थे, मेनली दो सेक्ट थे, महायाना और हीनयाना। महायाना को फॉलो करते थे कनिष्क, और महायाना सेक्ट को जो भी फॉलो करता था वो मानता था कि बुद्धिज़्म क्या है, एज अ गॉड। और इन्होंने बाद में जो भी लिटरेचर वर्क हुआ बुद्धिज़्म से रिलेटेड वो सभी के सभी संस्कृत में करवाया था। वैसे बुद्धिज़्म आया था पाली लैंग्वेज में, जितने भी पिताकास लिखे गए थे वो सारे के सारे पाली लैंग्वेज में लिखे गए थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसी के बाद से ही सिक्के चलने लग गए थे और बुद्धिज़्म की जो फोटो है वो भी सिक्के में फर्स्ट टाइम किसने लगवाई थी? कनिष्क ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है poet Kalidas lived in the court of. Kalidas कौन से राजा के कोर्ट में रहते थे? Chandragupta Maurya, Samudragupta and Chandragupta Vikramaditya and Harshavardhana. इसका सही आंसर है सी, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। और कालिदास की बहुत सारी रचनाएं हैं जैसे ऋतु संहारा, मेघदूत, कुमार संभव, अभिज्ञान शकुंतलम, मालविका अग्निमित्रा। तो ये आपको कुछ जो रचनाएं हैं ये पता होनी चाहिए, तो ये रचनाओं से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the last Buddhist king who was the who was a great Sanskrit scholar and a written writer was. Option A है कनिष्क, ऑप्शन बी है अशोक, ऑप्शन सी है बिंबिसारा एंड ऑप्शन डी है हर्षवर्धना। मतलब आपको यहाँ पर बताना है लास्ट बुद्धिस्ट किंग कौन थे जिन्होंने संस्कृत में मतलब जो एज अ संस्कृत स्कॉलर में कंसिडर किए जाते हैं। कनिष्क का मैंने आपको अभी प्रीवियस क्वेश्चन में बताया ही है, और इनमें से देखिए कि कनिष्क सही है या फिर इसका आंसर आपको कोई और ऑप्शन यहाँ पर ठीक लग रहा है। इसका सही ऑप्शन है डी हर्षवर्धना। हर्षवर्धना भी सेम ही तरह का सेक्ट फॉलो करते थे जो कनिष्क फॉलो करते थे, महायाना ही। और खैर मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, बट चलिए यहाँ पर मैं आपको आंसर बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर आपको हिंट तो मिल ही जाएगा। महायाना को ही फॉलो करते थे और संस्कृत में ही जो लिटरेचर वर्क हुआ था बुद्धिज़्म का वो इन्होंने आगे बढ़ाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वो among the following propounded the theory of zero. अब जीरो की थ्योरी किसने दी थी? ऑप्शन ए है चरक, ऑप्शन बी है Chanakya, option C Aryabhata and option D है वराहमिहिरा। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी आर्यभट्ट। ठीक है जी, और ये गुप्ता रूलर में बेसिकली हमें देखने को मिले थे आर्यभट्ट, और इन्होंने वर्क किया था आर्यभट्टिया एक या आर्यभट्ट की जो मतलब जो बुक थी, इसको हम आर्य सिद्धांता भी कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है how was the Burma and now Myanmar known to ancient India. तो एंशिएंट इंडिया में हम म्यांमार को क्या कंसिडर करते थे? मल्या मंडलम, ऑप्शन बी है यवाद्वीपा, ऑप्शन सी है स्वर्ण भूमि एंड ऑप्शन डी है स्वर्ण द्वीपा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इवन म्यांमार को आप कंसीडर कर सकते हो और जो थाईलैंड वाला रीजन है इसको मिलाकर हम एक नाम कंसीडर करते थे, और इसका सही आंसर क्या है? स्वर्ण भूमि, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the coins of which of the following revival their love for music. मतलब कौन से राजा के समय में हमें ऐसे सिक्के देखे गए जिसमें हम यहाँ पर बता सकते हैं कि वो राजा या वो अंपायर म्यूजिक से रिलेटेड मतलब काफ़ी ज़्यादा अपना प्रेम, प्रेम भाव रखते थे। ऑप्शन ए है मौर्य एंड ऑप्शन बी है नंदास, ऑप्शन सी है गुप्तास एंड ऑप्शन डी है छोलास। समुद्र गुप्त के समय में जो सिक्के चले थे उसमें समुद्र गुप्त वीणा बजाते हुए देखे गए थे, तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C Guptas. Next and आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो was the author of the Kadambari a great romantic play, और ये किसके द्वारा लिखा गया था? बाणभट्ट, ऑप्शन बी है हर्षवर्धना, ऑप्शन सी है भास्कर वर्धना एंड ऑप्शन डी है बिंदुसारा। कादम्बरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, और ये लिखा था बाणाभट्ट ने, और बाणाभट्ट किसके समय में कवि थे? हर्षवर्धना के समय में, और मतलब हर्षवर्धना के काफ़ी अच्छे मित्र भी थे और इन्होंने हर्षवर्धना के ऊपर बायोग्राफी भी लिखी थी। ठीक है जी, तो आज के जो 20 क्वेश्चन है डेफिनेटली यहाँ पर ये एक रिवीजन सीरीज़ आपको पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये जो रिवीजन सीरीज़ है, ये जो कंसेप्ट है आपको कैसा लगा, और जो आज हमने 20 क्वेश्चन डिस्कस करे इसमें अगर आपका कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट करिएगा। और आने वाले सेशंस में हम स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे, जिस तरह के क्वेश्चंस आजकल पूछे जाते हैं, चाहे आप क्लर्क लेवल के एग्जाम दे रहे हो, SSC के दे रहे हो या फिर State PCS के दे रहे हो। ठीक है, UPSC एक अलग फील्ड है, UPSC में इतने स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन हाँ State PCS तक हम इस सीरीज़ को डिस्कस करेंगे और आने वाले सेशंस में हम स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। और आज इस सेशन में अगर आपका कोई डाउट है, मैं फिर आपको बोल रहा हूँ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट करिएगा। और हाँ, एक चीज़ आपने और बतानी है कि ये सीरीज़ आपको कैसी लगी। ठीक है जी, तो चलिए यहाँ पर हम ख़त्म करते हैं क्लास, और ध्यान रखिए अपना। Bye bye, take care, next session में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।